पहला तरीका है, पुरुष जब भी ज़मीन मिट्टी पर पेशाब करें तो अपने पेशाब की जांच करें, महिला की गर्भाशय की जांच करें, जिसे हम लोग गांव में फूल बोलते हैं, फूल की जांच करें। यदि फूल ठीक होगा तो फल भी अच्छे होंगे। हेलो दोस्तों, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं श्याम जी, स्वागत करता हूं फिर से हमारे न्यू वीडियो में। दोस्तों कैसे हैं? आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे। तो अभी सुबह के नौ बजे हैं, तो अभी मैं आया हूं दोस्तों इधर खेत तरफ घूमने के लिए। देखिए हमारे तरफ अभी खेत में धान लगा है और बहुत ही सुंदर हरा भरा दिख रहा है। तो दोस्तों हमारे यूट्यूब फैमिली के एक भैया ने मेरे को कमेंट किया है और पूछा है संतान प्राप्ति करने के लिए जड़ी बूटी बताइए। तो इस वीडियो में बताऊंगा निसंतान दंपतियों के लिए संतान प्राप्ति करने का अचूक उपाय, कुछ जड़ी बूटी नुस्खा। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे हमारा नेक्स्ट वीडियो की सूचना आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों कहीं पर बैठ जाता हूँ, फिर बताऊंगा संतान प्राप्ति करने के लिए उपाय, कुछ जड़ी बूटी नुस्खा। तो चलिए यहाँ पर बैठ जाता हूँ। दोस्तों संतान प्राप्ति करने के लिए महिला और पुरुष दोनों स्वस्थ होंगे तो संतान प्राप्ति होने में समय नहीं लगता है। अब स्वस्थ कहने का क्या मतलब है? क्या मोटे ताजे हैं तो स्वस्थ हैं, क्या दुबले पतले हैं तो कमज़ोर हैं? नहीं, यहाँ पर स्वस्थ कहने का मतलब है महिला और पुरुष के कुछ तत्व स्वस्थ होंगे तो संतान प्राप्ति होने में समय नहीं लगता है। आप लोगों को कुछ उदाहरण के द्वारा बताता हूँ। मान लीजिए एक खेत है, उस खेत मिट्टी की उपज शक्ति खत्म हो गई है, तो उसमें कितना भी बीज बोलो वह नहीं उगेगा, क्योंकि मिट्टी की उपज शक्ति खत्म हो गई है। तो मिट्टी की उपज शक्ति बढ़ाने के लिए उसमें गोबर खाद, जैविक खाद डालना पड़ता है, तो मिट्टी की उपज शक्ति बढ़ जाती है। और यदि मिट्टी में उपज शक्ति है लेकिन बीज में अंकुरित होने की शक्ति नहीं है तो वह भी नहीं उगेगा। उसी प्रकार महिला और पुरुष दोनों स्वस्थ होंगे तो संतान प्राप्ति होने में समय नहीं लगता है। तो संतान प्राप्ति करने के लिए महिला और पुरुष दोनों अपने आप की जांच करें कि वे स्वस्थ हैं या नहीं। तो जांच कैसे करें, इसके लिए मैं आपको तरीका बता रहा हूं। सबसे पहले महिला की जांच करें कि महिला स्वस्थ हैं या नहीं। महिला की गर्भाशय की जांच करें, जिसे हम लोग गांव में फूल बोलते हैं, फूल की जांच करें। यदि फूल ठीक होगा तो फल भी अच्छे होंगे। तो सबसे पहले महिला की गर्भाशय की जांच करें। तो महिला की गर्भाशय की जांच कैसे करें? महिला को सुबह खाली पेट बेड में लेटा दीजिए और फिर उसके नाभि को हल्का सा अंगूठा से दबाएं। यदि नाभि में नाड़ी की भांति गति होती है तो गर्भाशय की दिशा ठीक है, और यदि नाभि में नाड़ी की भांति गति का पता नहीं चलता है तो वह नाभि के अगल बगल में या नाभि के नीचे में नाड़ी की भांति गति होगी, उसको ठीक नाभि में ही गति होना चाहिए, तो गर्भाशय की दिशा ठीक है। और यदि वह नाभि के अगल बगल में या नाभि के नीचे में नाड़ी की भांति गति होती है तो गर्भाशय की दिशा ठीक नहीं है। तो इसे ठीक करने के लिए पुराने समय के दादी नानी को इसे ठीक करने का अनुभव होता है। वह कैस्टर ऑयल से या तिल तेल से मालिश करके इसे ठीक कर देती हैं, गर्भाशय की दिशा को ठीक कर देती है, या फिर चाहे तो आप खुद भी इसे मालिश करके ठीक कर सकते हैं। उसके बाद यह जांच करें क्या महिला की समय चक्र सही समय पर होती है। यदि सही समय पर होती है तो ठीक है, और यदि 15 से 16 दिन का अंतर होता है तो ठीक नहीं है। क्या समय चक्र के दौरान महिला के कमर पेडू में दर्द होती है? यदि दर्द होती है तो ठीक नहीं है। क्या समय चक्र के समय ब्लड काला काला कतरा कतरा दिखता है? यदि ब्लड काला काला कतरा कतरा दिखता है तो ठीक नहीं है। तो इसे ठीक करने के लिए एक बहुत ही असरदार नुस्खा बता रहा हूँ और यह नुस्खा बहुत ही कारगर है। एक चम्मच सौंफ को रात को एक गिलास पानी में डुबा कर रख दीजिए और सुबह उसमें थोड़ा सा धागे वाली मिश्री मिलाकर उसे छान कर पीने से महिला में जो समय चक्र की समस्या होती है, कमर पेडू में दर्द होने की समस्या होती है, वह ठीक हो जाती है। और उसके बाद फिर अंकुरित अनाज का सेवन करें। अंकुरित अनाज में अंकुरित गेहूं, अंकुरित चना, अंकुरित मूंग, इस तीनों को 300 से 400 ग्राम सेवन करें और इस प्रयोग को लगातार तीन माह तक सेवन करने से महिला में जो समय चक्र की समस्या होती है, कमर पेडू में दर्द होने की समस्या होती है, वह ठीक हो जाती है। उसके बाद पुरुष अपने की जांच करें कि पुरुष स्वस्थ है या नहीं, उसके तत्व की जांच करें कि वे स्वस्थ हैं या नहीं। तो पुरुष अपने की जांच कैसे करें, इसके लिए तीन तरीका बता रहा हूँ। पहला तरीका है, पुरुष जब भी ज़मीन मिट्टी पर पेशाब करें तो अपने पेशाब की जांच करें, क्या उसके पेशाब में झाग उत्पन्न होता है या नहीं। यदि पेशाब में झाग उत्पन्न होता है तो शुक्र तत्व ठीक है, और यदि पेशाब में कम झाग उत्पन्न होता है तो शुक्र तत्व कम है, और यदि पेशाब में झाग उत्पन्न नहीं होता है तो शुक्र तत्व नहीं है। और दूसरा तरीका है, पुरुष अपने तत्व को एक कटोरी पानी में डुबाएं। यदि तत्व पूरी तरह से पानी के नीचे बैठ जाता है तो शुक्र तत्व सही है, और यदि तत्व पानी में आधा डूबता है तो शुक्र तत्व कम है, और यदि तत्व पानी में तैरता रहता है तो शुक्र तत्व कम है। और तीसरा तरीका बता रहा हूँ, पुरुष अपने तत्व में देखें कि लंब आता है कि नहीं। यदि तत्व में लंब आता है तो शुक्र तत्व ठीक है, और यदि तत्व में कम लंब आता है तो शुक्र तत्व कम है, और यदि तत्व में लंब नहीं आता है तो शुक्र तत्व नहीं है। तो इसे ठीक करने के लिए एक बहुत ही असरदार नुस्खा बता रहा हूँ। पुरुष प्रतिदिन अंकुरित अनाज का सेवन करें। अंकुरित अनाज में अंकुरित गेहूं, अंकुरित चना, अंकुरित मूंग, तीनों को 300 से 400 ग्राम प्रतिदिन सुबह सेवन करें। उसके बाद फिर अश्वगंधा पाउडर, सफ़ेद मूसली पाउडर, कौंच बीज पाउडर और सतावर पाउडर सबको बराबर मात्रा में मिलाकर एक डब्बे में भरकर रख लीजिए। और सुबह अंकुरित अनाज सेवन करने के बाद उस पाउडर को 5 ग्राम एक गिलास गुनगुना दूध के साथ सेवन करें और फिर रात को खाना खाने के बाद 5 ग्राम पाउडर एक गिलास गुनगुना दूध के साथ सेवन करें और इस प्रयोग को लगातार 3 माह तक सेवन करें। पुरुष में जो शुक्र तत्व की समस्या होगी वह ठीक हो जाएगा। और इस प्रयोग को करते तक ज़्यादा तली भूंजी चीज़ें का सेवन नहीं करें, खट्टी पदार्थ का सेवन नहीं करें, किसी भी प्रकार के नशीली पदार्थ का सेवन नहीं करें। साथ में इस प्रयोग को करते तक ब्रह्मचर्य का पालन करें और जब लगातार 3 माह तक इसे प्रयोग करने के बाद महिला और पुरुष दोनों स्वस्थ हो जाएंगे। महिला और पुरुष दोनों संतान की इच्छा रखें, संतान की चाह रखें तो निश्चित ही संतान की प्राप्ति होगी। तो आशा करता हूं दोस्तों आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखिए, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।